डेड अनिमल के सड़ने से आने वाली बद्बू में जहां ख़डा रहे पाना मुश्किल होता है वहीं ये वल्चर यानि गिद इसकी दावत उडाते हैं स्क्रीन पर डबल टैप करके समझो कि वल्चर इतने सड़े हुए मीट को कैसे खा लेते हैं वल्चर एक इसके वेंजर है यानि डेड अनिमल के मीट को खाने वाला जीव है सड़े हुए मीट में मौझूद कई तरह के हामफुल माइक्रोब्स को वल्चर आराम से खा लेता है अगर इसी जादा सड़े हुए मीट को दूसरा जीव खाले तो इसको फूट पोईजनिंग होना तो पक्का है लेकिन ये भाई साब इसको मझे से खा कर एन्वाइनमेंट को क्लीन रखते हैं वल्चर ऐसा इसके स्टमक में स्ट्रॉंग एसिड की वज़े से कर पाता है जो कि सर्टेन मेटल्स तक को गला सकता है अब वल्चर इस एनिमल के सड़े हुए मीट को खाता है तो ये मीट, माइक्रोब्स और इवन बोल्स इसके स्टमक में मौजूद इस 1-2 pH वाले hydrochloric और gastric acid में आराम से गलकर digest हो जाते हैं एन्वायन्मेंट को clean रखने वाला वल्चर अब इंडिया में खतम होनी की कागार पर है 1990 में 1 करोड थे और अब सिर्फ 11,000 वल्चर ही बचे हैं अगर आप भी ऐसी 3D वीडियो बनाना सीखना चाते हो तो पिन कमेंट में दिये गए लिंक पर क्लिक करो